आप सबको नमस्ते। आज के दो चमत्कार सुनने से पहले आइए सुने AMMABHAGAVAN का आज का चिंतन। भगवान कहते हैं, ज्ञान कभी भी आध्यात्मिकता को जगह नहीं कर सकता, वह केवल आध्यात्मिकता को दृढ़ कर सकता है। और आज का पहला चमत्कार, मैं जहीराबाद मेडक जिले से ए शंकर हूँ। 2009 में जब मैंने रामचपेटा में अपने घर का निर्माण शुरू किया तो मैंने मटेरियल की देखभाल के लिए एक सिक्योरिटी गार्ड नियुक्त किया था। चूँकि उसने कुछ दिनों के बाद छोड़ दिया, मैंने दूसरा गार्ड काम पर रखा। यह गार्ड भी कुछ दिनों के भीतर ही काम छोड़ गया। मैं परेशान था। अंत में मैंने श्री भगवान की शरण ली और अपनी सभी चिंताओं को उनके चरण कमलों में छोड़ दिया। कुछ दिनों बाद एक सज्जन मेरी दुकान पर आए और कहा, सर, सफ़ेद दाढ़ी वाले एक व्यक्ति कुर्ता पैजामा पहने हुए आपके कंस्ट्रक्शन मटेरियल को पूरी जिम्मेदारी से देख रहे हैं। कभी-कभी मैं उन्हें घर के सबसे ऊपरी हिस्से पर और बाकी समय घर के सामने देखता हूँ। वे हमेशा मेरा स्वागत करते हैं। जब उन्होंने हमारी शॉप में श्री मूर्ति को देखा तो उन्होंने बड़े ही उत्साह से श्री भगवान की ओर संकेत करते हुए कहा, वह यही हैं। मैं कृतज्ञता से अवाक रह गया। मैं सदैव श्री AMMABHAGAVAN के चरण कमलों में रहना चाहूँगा। और अब आज का दूसरा चमत्कार। मैं जहीराबाद मेडक जिले से आर गणेश हूँ। एक कंपनी में सात साल तक काम करने के बाद मुझे अचानक अपनी टेक्निकल योग्यता के बारे में प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने के लिए कहा गया, क्योंकि कंपनी का स्वामित्व बदल गया था। चूँकि मैं वह नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने श्री भगवान की शरण ली। घर लौटने के बाद मैं श्री AMMABHAGAVAN से निरंतर प्रार्थना करता रहा। मेरे सपने में भगवान प्रकट हुए और कहा, गणेश, प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मैं उस समय सोच रहा था कि हमारे नए अधिकारी मुझसे उसी तरह बात करें जिस तरह से श्री भगवान ने मुझसे की थी।
अगले दिन अधिकारियों ने उन्हीं शब्दों में बात की, जिन शब्दों में श्री भगवान ने कहा था, इस तरह से मैं श्री भगवान को समर्पित होकर जो भी प्रार्थना करता हूँ, वे मुझे समाधान का आशीर्वाद देते हैं। प्यारे भगवान, मेरे साथ साथ मेरे परिवार की देखभाल करने के लिए मैं आपका कृतज्ञ हूँ।